हेलो एवरीवान वेल्कम बैक टू माइ यूटूब चैनल सिम्रन खान आज की वीडियो नेल आट की होने वाली है सेट अप देख के आप पहचाने गया होगे तो यह नेल आट मैं कर रहे हूं छोटे नेल्स वालों के लिए मतलब जिनके नेल्स बड़े नहीं होते हैं या जि अच्छी वीडियो एक बना लेती हूं छोटे नेल्स पर नेल आट की और स्टैप बाइस्टैप मैं आपको बताऊंगे सबसे पहले क्लीनिंग करना है आपको नेल्स की नेल पेंट लगा हो ना लगा हो फिर भी यहां मैंने ब्लू हेवन का थिनर लिया है आप कोई भी थिन पाल लेकर आप नेज को क्लीं कर सकते हो ठीक है अभी मैं यह वाली नेघार करने वाली हूं तो इसके लिए मैंने पिंक शेड और एक लीटर लिया है गोल्डन कलर का सबसे पहले मैं बेस करूंगी नेल पर इसके बाद यहां पे मेरा कैमरा गिर गया था बिलकुल सब तोट फूड गया और एक नेल प्रेंट भी बिलकुल टूट गई थी जो ट्रांसपेरेंट नेल प्रेंट होती है फिलाल चलो हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को यहीं से ही तो उसके बाद हम ग्लीटर रही उसके उपर आपको इस तरीके से डिजाइन दे रहां आप गोल में भी दे सकते हैं और ब्लैक कलर लिया ठीक है यह देखने में आपको कटीन लग रही होगी बहुत ऊपसे पहले है बेस कर लो सिंगल भी कर सकते हो डबल भी कर सकते हो आप लाइम कलर यूज करने से पहले वाइट कलर भी यूज कर सकते हो बट मेरा सिंगल पर यहां पर अच्छा सा पिगमेंट आ गया था उसके बाद ब्लैक कलर वही सेम ब्रश लेंगे हम ब्लैक कलर लेके नेल पेंट से इस तरीके से बहुत इजी रहता है आप इसमें अलग अलग डिजाइन दे सकते हो जैसे बीच में से ऐसे राउंड दे सकते हो या साइड में दे सकते हो गोल बना सकते हो रिंग बना सकते हो मतलब पांचो नेल्स पर आप अलग अलग तरीके से डिजाइन बना सकते हो इजी सा कुछ भी जो चालते हैं यह वाली नर्ट के ऊपर इसके लिए मैं ले रही हूं यापर बलू कलरर और ब्लेग कलर तो वही amen सबसे पहले आप बेस कंप्लीट कर और नेल पर आप मैइ बहось सकते हैं यशान वाली नेल पिर जायो दगा नहीं है कि आप唇 लेनी के लिए अपको कोई होल्squad cream या फिर वैसली या बोरो प्ल्स तरीके से अपको अपने finger nails के आज पास बाण लगा लेना हैं ताकि dies ली हट जाए बादि शुक्रण याम पर लिए उससे मैं इस तरीके से यह आट कर रही हूं थोड़ी सी ब्लैक कलर की लगा लिए हलकी हलकी सी उस पर नेल पेंट और इस तरीके से डब डब करके यहां पर ले सकते हैं आप फॉर्म भी ले सकते हो अगर आपके पास हो मेरे पास अविलमल नहीं था तो मैंने इससे ही य इसके नेम है तो आप इसकी कोटिंग कर तो इतना अमेजिंग लग रहा था ना यह नेलार्ट कसम से मुझे खुद बहुत अच्छा लग रहा था परस्नली तो उसके बाद नेक्स आते हम यह वाली नेलार्ट पर यह भी बहुत जादा आप इसको देखते भी होगी लगा कर उसके उपर और इस तरीके से नेल की जड़ पे मैंने लगा दिया जड़ से उपर की तरफ को मतलब उपर से नीचे क्यों नहीं लगाया था उसके बाद यह मैंने जैल अमेजिंग आ रही थी और ऐसे ही रही है इतना मस्त लग रहा था यह चार नेलार्ट मैंने बत